हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Our Future Study में। फ्रेंड्स, आज है 23 दिसंबर। तो 23 दिसंबर को करंट अफेयर्स के जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं उन सभी पॉइंट्स को इस वीडियो में इंक्लूड किया गया है। तो चलिए उन पॉइंट्स को वन बाय वन देखते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है राष्ट्रीय गणित दिवस। तो राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? 22 दिसंबर को। ध्यान रखिए, 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है, क्योंकि ये जो 22 दिसंबर है इस दिन श्रीनिवास रामानुजन जी का जन्म दिवस होता है, तो उन्हीं के जन्म दिवस को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि जो रामानुजन जी थे वो एक महान गणितज्ञ थे। और अगर ये पूछा जाए कि इस जो दिवस की शुरुआत कब से हुई, तो 2012 से। 2012 में जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री जी थे मनमोहन सिंह जी, इन्होंने घोषणा की कि हर वर्ष 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, जम्मू और कश्मीर में चिलाई कालान का क्या मतलब है? तो चिलाई कालान का मतलब है अत्यधिक ठंड के 40 दिन। तो ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है। अगला पॉइंट देखते हैं, सरकार द्वारा निर्भया कोष के अंतर्गत मंजूर किए गए 7000 करोड़ रुपए की परियोजनाओं के माध्यम से इतने फास्ट ट्रैक न्यायासन स्थापित किए जाएंगे। तो निर्भया कोष से कितने फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाए जाएंगे? 1023 फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाए जाएंगे निर्भया कोष के अंतर्गत। चलिए आगे पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है एग्जाम वॉरियर्स। तो एग्जाम वॉरियर्स एक बुक है जिसकी रचना किसने की? हमारे प्रधानमंत्री हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इस बुक की रचना की। और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि इस बुक का, एग्जाम वॉरियर्स बुक का अभी हाल ही में ब्रेल संस्करण विमोचित किया गया है। तो ये विमोचन किसके द्वारा किया गया है? मंत्री थावरचंद गहलोत के द्वारा इस बुक को ब्रेल संस्करण में विमोचित किया गया है, ताकि जो दृष्टिहीन बच्चे होते हैं वो भी इस बुक के थ्रू ये जान सकें कि इस बुक में क्या, यानी कि किससे रिलेटेड और क्या-क्या चीज़ बताई गई है।
अगला पॉइंट है, इथियोपिया ने इस देश के अंतरिक्ष स्टेशन से अपना पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया। तो इथियोपिया ने कौन से कौन से देश के अंतरिक्ष स्टेशन से अपना सबसे पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया? तो चीन के चीन के अंतरिक्ष स्टेशन से सबसे पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया इथियोपिया ने। और ये भी चीज़ ध्यान रखिए, इथियोपिया अफ्रीकन कंट्री है और ये ग्यारहवा देश बन गया है अफ्रीका का, जिसने अप, अपना खुद का उपग्रह प्रक्षेपित किया है। और अगर ये पूछा जाए कि सबसे पहला देश कौन सा रहा है अफ्रीका का जिसने अपना पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया, तो मिस्र, जिसे इजिप्ट भी बोलते हैं, वह पहला देश रहा है अफ्रीका का जिसने अपना पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया है। और कब किया? तो 1998 में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रक्षेपित किया। अगला पॉइंट देखते हैं, छठे कतर अंतर्राष्ट्रीय कप में भारत का खाता खोलने के लिए 49 किलोग्राम वर्ग का स्वर्ण पदक जीता। तो किसने जीता? मीराबाई चानू ने। मीराबाई चानू कहाँ से हैं? तो ये मणिपुर से हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको ये क्वेश्चंस एग्जाम में हेल्प करेंगे। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you.